नमस्कार मित्रों, आज हम दसवीं कक्षा के प्रश्नावली 4.2 के तीसरा सवाल करेंगे। सवाल है root two x square plus seven x plus five root two बराबर जीरो। इसके हमें मूल निकालने हैं गुणनखंड विधि द्वारा। द्विघात समीकरण का स्वरूप क्या होता है पहले ये देख लेते हैं। A x square plus b x plus c बराबर जीरो। द्विघात समीकरण निकालने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, ए और सी को गुणा करते हैं। ए का मान रूट टू, सी का मान फाइव रूट टू, तो रूट टू रूट टू गुना हो जाएगा तो ये हो जाएगा रूट फोर। रूट फोर का मान कितना है दो, और ये पाँच हो जाएगा गुना इसमें, ये हो गया टोटल दस। और हमें जोड़ने और घटाने पर कितना चाहिए सेवन, तो पाँच और दो मिलके सेवन हो जाएगा, और ये पाँच और दो मिलके गुना करेंगे तो दस हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं। Root two x square plus two x plus five x plus five root two बराबर जीरो। अब आगे हम रूट टू एक्स स्क्वायर लिखते हैं प्लस इस टू एक्स को हम अलग अलग भाग में डिवाइड करते हैं। इसको रूट टू गुना रूट टू एक्स इतना लिख सकते हैं, plus five x plus five root two बराबर जीरो। टू एक्स को इस तरह तोड़ दिए कि कॉमन लेने में आसानी रहे। अब आगे root two x square root two x, इसमें से रूट टू एक्स निकल जाएगा, यहाँ बचेगा सिर्फ एक्स बचेगा, एक्स हो गया, ये निकल गया तो यहाँ बचेगा प्लस रूट टू। हर जगह प्लस सिंबल है, प्लस ही रहेगा, इतना का हो गया काम। अब इधर का फाइव एक्स और फाइव रूट टू, तो फाइव फाइव कॉमन है तो फाइव निकाल लेते हैं, इधर बचेगा एक्स प्लस रूट टू बराबर जीरो। अब दोनों में root two root two common हो गया। अब जो बाहर है पहले उसको लिख लेते हैं, root two x plus five into, अभी अंदर वाले में से दोनों को एक लिख लेते हैं, एक्स प्लस रूट टू बराबर जीरो। अब बारी बारी से मूल निकालते हैं, root two x plus five बराबर जीरो, तो रूट टू एक्स बराबर इधर प्लस फाइव है, इधर आके माइनस फाइव हो जाएगा, अब x बराबर माइनस फाइव बटे रूट टू, एक मूल हो गया ये। अब दूसरा मूल निकालते हैं, x प्लस रूट टू बराबर जीरो, तो x बराबर इधर प्लस में इधर आके माइनस में हो जाएगा माइनस रूट टू, दूसरा मूल ये हो। अब चौथा सवाल, सवाल है two x square minus x plus एक बटे आठ बराबर जीरो। हम इससे क्या कर, हम इसको क्या करेंगे, भिन्न का जोड़ है, पूरा में भिन्न का जोड़ कर देते हैं, तो ये हो जाएगा पूरा का एलसीएम आठ। अब इसमें कुछ यहाँ पे कुछ नहीं तो एक होगा, यहाँ पे एक होगा, तो सीधा डायरेक्ट गुना हो जाएगा एट गुना टू एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स हो जाएगा प्लस एक हो जाएगा बराबर जीरो। अब ये हो जाएगा आठ दूनी एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस एक, इधर बटे आठ बराबर जीरो। अब आगे सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस वन बराबर क्रॉस गुना हो जाएगा, इसका एक से गुना होगा तो इतना मान रहेगा, इसका जीरो से गुना हो जाएगा तो जीरो हो। तो हमें प्राप्त हुआ द्विघात समीकरण के रूप में सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस वन बराबर जीरो। ये हो गए A x square plus B x plus C बराबर जीरो, इस तरह से हो गया। अब आगे हमें द्विघात समीकरण के लिए क्या करना है, ए इंटू सी को गुना करना है, ठीक। तो एक मान कितना हो गया सोलह इंटू सी का मान एक तो हो गया सोलह। अब सोलह को इस तरह हमें डिवाइड करना है कि जोड़ने घटाने पे आठ हो और गुणा करने पर सोलह हो, तो चार इंटू चार सोलह हो जाएगा, चार प्लस चार बराबर आठ हो जाएगा। अब बनाते हैं यहाँ सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस वन बराबर जीरो। अब सोलह एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस चार एक्स प्लस वन बराबर जीरो। माइनस चार माइनस चार जुड़ के माइनस आठ हो जाएगा और चार और चार गुना होके सोलह हो जाएगा। ये हो गई कंप्लीट। अब आगे इसमें से जो कॉमन वो निकाल लेते हैं, चार एक्स इसमें भी है, दोनों में चार एक्स है तो चार एक्स निकाल लेते हैं। तो यहाँ क्या बचेगा, चार एक्स माइनस यहाँ बचेगा एक। अब माइनस चिन्ह है तो माइनस रखते हैं, कुछ नहीं तो एक कॉमन ले लेंगे, तो चार एक्स यहाँ डालते हैं हम माइनस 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 प्लस हो जाएगा, ये कुछ नहीं है तो दोनों कॉमन लेने बाद एक कॉमन लेंगे। अब यहाँ चिन्ह माइनस है, यहाँ रखेंगे माइनस, तब यहाँ प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस एक बराबर जीरो। अब हमें प्राप्त हुआ है चार एक्स माइनस एक इंटू चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो। अब पहला से निकालते हैं, पहले चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो, चार एक्स बराबर एक, एक्स बराबर एक बटे चार। दूसरा मूल निकालते हैं अब, चार एक्स माइनस एक बराबर जीरो, चार एक्स बराबर एक, एक्स बराबर वन बटे चार, दूसरा मूल ये हो, यानी दोनों मूल समान है इनके। अब सवाल number five, hundred x square minus बीस एक्स प्लस वन बराबर जीरो। सबसे पहले क्या होगा, ए और सी का गुना होगा, तो सौ गुना एक तो सौ ही होगा, ए इंटू सी, ए का मान एक सौ और सी का मान वन, ये हो गया हंड्रेड। हंड्रेड को इस भाग में तोड़ना है मुझे, गुना करने पर हंड्रेड हो और जोड़ने पर सौ, ये दस इंटू दस, दस और दस जोड़ेंगे तो बीस हो जाएगा और गुना करेंगे तो सौ हो जाएगा। ये हो गई हंड्रेड एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स माइनस दस एक्स प्लस वन बराबर जीरो, माइनस दस माइनस दस माइनस बीस, दस गुना दस सौ हो गया। अब आगे दोनों में दस दस एक्स है, दस एक्स निकाल लेते हैं कॉमन, यहाँ बचेगा दस एक्स माइनस एक। अब यहाँ उतना ही सेम है तो अपना क्या लेंगे, माइनस एक कॉमन ले लेंगे, माइनस एक कॉमन ले लिए तो ये अंदर में बच गया दस माइनस एक, यहाँ प्लस चिन्ह है, यहाँ हम डालेंगे माइनस माइनस प्लस, यहाँ प्लस हो जाएगा बराबर जीरो। अब हमें मूल निकालना है दस एक्स प्लस एक, एक मूल्य दस एक्स माइनस एक, एक मूल्य ये प्राप्त हुआ, दूसरा दस, अब दस एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स माइनस दस एक्स प्लस वन बराबर जीरो। अब इन दोनों में दस एक्स कॉमन है तो दस एक्स निकाल लेते हैं। दस एक्स निकाल लिया तो यहाँ क्या बचा, दस एक्स माइनस यहाँ दस एक्स निकल के यहाँ बचा एक। अब इनमें से कुछ कॉमन नहीं है तो एक निकलेगा, एक रख दिए, ठीक। अब दस एक्स यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस देंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, हो गया एक बराबर जीरो। अब अंदर में दोनों सेम हो गया। अब दस एक्स माइनस एक जो बाहर में रखा हुआ है ये और ये लिख दिए इंटू अंदर में दोनों को एक लिख लेते हैं, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो। अब दो मूल हमें प्राप्त हो गए हैं, दोनों का मान निकालते हैं। पहले इसका निकालते हैं, दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो, दस एक्स बराबर इधर माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा, एक्स का मान या गुना इधर आके भाग हो जाएगा। एक मूल ये प्राप्त होगी। दूसरा मूल दस एक्स माइनस एक बराबर जीरो, दस एक्स बराबर माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा एक, एक्स बराबर इधर गुना है इधर आके भाग हो जाएगा। दो मूल प्राप्त है वन बटे दस, यानी इसका मूल क्या है, समान है।